तो आज के इस वीडियो में हम एक ऐसे सिरप के बारे में बात करने वाले हैं जिसको आपने कहीं ना कहीं कभी ना कभी देखा ज़रूर होगा, जो कि है dexorange syrup. आज के इस वीडियो में हम डिटेल में बात करने वाले dexorange syrup के बारे में। ये जो सिरप है मेनली भूख बढ़ाने, वज़न बढ़ाने या किसी की भी बॉडी में खून की कमी हो गई है उसको दूर करने के लिए दिया जाता है। तो आज के इस वीडियो में हम dexorange syrup के benefits, uses, कैसे और कब लें, side effects, इंग्रेडिएंट्स और कुछ प्रिकॉशंस के बारे में बात करने वाले हैं। हम अगर इसकी प्राइस की बात करें तो वो डेढ़ सौ रुपये में दो सौ एम एल की पैकिंग में आ जाता है। ये जो सिरप है बहुत ही फेमस सिरप है, ईजिली हर मेडिकल पे अवेलेबल होता है। अब बात करें कि dexorange syrup क्या है, तो एक हेमेटिनिक सिरप है जो कि आयरन की कमी, विटामिन बी ट्वेल्व की कमी, फॉलिक एसिड की कमी को दूर करता है। अब बात करें इसके इंग्रेडिएंट्स के बारे में कि किन किन चीज़ों से ये बना है, तो इसमें जो पहला कंटेंट है वो है फेरिक अमोनियम साइट्रेट। इसके अलावा जो है वो है साइनोकोबालामिन और एक जो है वो है फॉलिक एसिड। ये सब कंटेंट से मिलके जो है dexorange syrup बना हुआ है और इसमें कुछ अमाउंट में अल्कोहल भी प्रेजेंट होता है। अब बात करते हैं dexorange syrup के benefits की, तो सबसे अच्छा इसका जो benefits हैं वो यही है कि आपके शरीर में अगर खून की कमी है तो वो उसको दूर करेगा। इसके अलावा अगर आपको कोई जनरल वीकनेस हो गई है तो उसमें भी ये यूज़फुल है और आपको अगर अपना वेट बढ़ाना हो तो उसमें भी आप इसका यूज़ कर सकते हैं। ये जो dexorange syrup है वो आयरन की कमी से होने वाले अनीमिया के ट्रीटमेंट के लिए भी काफ़ी असरदार है, क्योंकि आयरन की कमी होने से ही शरीर में खून की कमी हो जाती है, तो वो ये जो सिरप है उस आयरन की कमी को दूर कर देता है और शरीर में जो है ब्लड को बढ़ा देता है। ये जो सिरप है भूख बढ़ाने के लिए भी काफ़ी असरदार है। अगर आपको भूख नहीं लगती तो भी आप इस सिरप का यूज़ कर सकते हैं। और अगर आप खाते बहुत हैं और वो जो खाना आपके शरीर को नहीं लगता तो उसके लिए भी ये जो सिरप है काफ़ी अच्छा है। इससे आपका वेट भी इंक्रीज़ होगा। और अगर आपको दुबलापन और पतलापन है तो ये सिरप जो है वो आपको काफ़ी फ़ायदा करेगा। आपकी जो डाइट है वो ख़राब है, आपकी बॉडी को जितने भी पोषक तत्वों की नीड होती है उसकी पूर्ति नहीं हो पाती, तो आप इस सिरप से उसकी जो कमी है उसको दूर कर सकते हैं। सिर दर्द और कमज़ोरी में भी आप इसका यूज़ कर सकते हैं। अब हम बात करते हैं कि ये जो dexorange syrup है वो काम कैसे करती है। ये जो सिरप है उसको ऐसे इंग्रेडिएंट के साथ बनाया गया है जो कि खून की कमी को दूर करता है। इसमें जो फॉलिक एसिड है वो रेड ब्लड सेल जो होते हैं, लाल रक्त कोशिका, उसका निर्माण करता है। प्लेटलेट्स काउंट को बढ़ाने के लिए भी ये अच्छा काम करती है। अब बात करते हैं dexorange syrup की डोजेस के बारे में, तो ये जो सिरप है आपको दिन में दो बार लेना है, एक एक चम्मच। अब बात करें इसके साइड इफ़ेक्ट के बारे में, तो ऐसे तो इसके कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है, पर फिर भी कभी-कभी किसी को थोड़े बहुत साइड इफ़ेक्ट हो जाते हैं, जैसे कि जी मचलाना, उल्टी होना, पेट में कब्ज होना। बात करें इसको लेते टाइम आपको कौन-कौन सी सावधानियां रखनी है, तो आप इसको कभी भी ओवरडोज में ना लें और अगर आपको इसके कोई भी कंटेंट से एलर्जी है तो आप इसका यूज़ ना करें। तो अब बात करें कि जो dexorange है वो कौन से कौन से फॉर्म में अवेलेबल है, तो एक तो ये सिरप में अवेलेबल है, एक जो है एक मेडिसिन में अवेलेबल है और एक जो है वो पीडियाट्रिक डोज में अवेलेबल है, जो कि बच्चों के लिए अलग से डोज आता है। तो आज के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।